नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद साथियों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। तो थंबनेल और ट्यून सुन के पता चल गया होगा कि मैं कौन से सॉन्ग लेकर के आया हूँ आप लोग के लिए फुल ट्यूटोरियल। तो आज देशभक्ति गीत संदेशे आते हैं हमें तड़पाते हैं, बॉर्डर फिल्म का बहुत ही प्यारा सा गीत आप लोग के बीच फुल ट्यूटोरियल इसका लेकर के आया, आया हूँ। बहुत दिनों से कमेंट आ रहा था सभी साथियों का कि सर एक देशभक्ति गीत संदेशे आते हैं बॉर्डर फिल्म का लेकर के आइए। तो आज फाइनली इसका जो है फुल ट्यूटोरियल मैं लेकर के आया हूँ आप लोग के सामने, और बिल्कुल आसान तरीका से और एक एक फिंगर से और इतना स्लो तरीका से मैं बताऊंगा कि आप एक दफ़ा में, पहले दफ़ा में ही आप सीख जाएंगे, पहला प्रयास में ही आप सीख जाएंगे। तो चलिए कंटिन्यू आप लोग के बीच में हाजिर हूँ आपके फरमाइश के ऊपर। इसी तरीके से आप अपना सपोर्ट बनाए रखिए और जो भी जिस तरह तरीके का वीडियो आपको चाहिए आप कमेंट में बताते रहिए हमें, ताकि हमें सुविधा हो आपके बातों को समझने में। तो चलिए प्यारे साथियों, अगर अभी तक हमारे Arushi Films को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक मिले। इस सॉन्ग में उपयोग होने वाले स्वर की बात करें तो इसमें देखिए मा, पा, धा, कोमल नी, सा, रे, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि नौ काले को आपको रखिए स्क्रीन के ऊपर और आसानी से यह गीत को पूरा बजाइए। देखिए मैं बजा रहा हूँ, और ये जो नोटेशन आपको लिखा हुआ दिख रहा है आप यहाँ से ला सकते हैं। देखिए इसे टच करना है, ये देखिए रेगा का ऑप्शन है, ठीक है। तो सारे गामा रखना है और जो स्केल है एक नंबर ये साइड से रखना है, ओके। तो चलिए पहला स्टेप में इसका Music बताऊंगा, फिर धीरे धीरे सभी स्टेप बाय स्टेप एक एक टुकड़े को मैं एक एक फिंगर से बताते जाऊंगा। आप ध्यानपूर्वक देखें वीडियो को पूरा। देखिए आधा अधूरा ज्ञान किसी काम का नहीं होता, इसलिए आप पूरी ध्यान बनाए रखें वीडियो के ऊपर और एक बार में आप बजाने के लिए सीखें, ठीक है। चलिए Music है इसका। हो हो इसे करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कौन कौन सा बटन दबाना पड़ेगा, सब बताऊंगा मैं। देखिए कैसे, क्लियर, एक एक बार में स्लो मोशन में। उसके बाद देखिए, उसके बाद क्लियर, फिर से एक बार देख लीजिए।
उसके बाद जो है यहाँ यह ट्यून के बाद सॉन्ग स्टार्ट हो जाता है। कैसे? संदेशे आते हैं। पहली लाइन में जो है मात्र तीन स्वर का उपयोग है। देखिए, संदेशे आते हैं, माँ से स्टार्ट है। अगर आप गा रहे हैं तो आप इससे जो है दबाए रखिए एक ही बार, संदेशे आते हैं, और बिना गा करके आप बजा रहे हैं तो इसे तीन बार टच करना पड़ेगा, संदेशे आते हैं। और सेम स्वर जो है अगली लाइन जो है हमें तड़पाते हैं। उसके बाद जो चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है। देखिए, जो चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है। तो यानी कि ये जो चार स्टेप का लाइन है, चारों का जो स्वर है बस सेम ही है, Lyrics अलग है। अब यहाँ से चेंज हो जाएगा कि घर कब आओगे। देखिए, कि घर कब आओगे, कैसे? क्लियर? एक स्लो मोशन में, ठीक है। कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, ये दोनों लाइन में सेम ही स्वर यूज स्वर यूज होने वाला है। कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, क्लियर? कैसे? सॉरी, क्लियर। उसके बाद है कि तुम बिन ये घर सूना है, कैसे? कि कि तुम बिन ये घर सूना है। देखिए कैसे यहाँ पे, क्लियर? तो यहाँ तक हो गई। अब जो इसका अंतरा अंतरे की लाइन है वह भी काफ़ी प्यारा है। देखिए सीधा तीन तीन बटन से जो है आगे बढ़ते जाएंगे। कैसे? किसी दिल वाली ने, किसी मत वाली ने हमें खत लिखा है, ये हमसे पूछा है। हमें खत लिखा है तक सेम स्वर यूज होगा, सिर्फ Lyrics अलग है। कैसे देखिए, लास्ट वाली लाइन में सिर्फ अलग होगा। कैसे? किसी, तीन बार से टच करना है, किसी दिल वाली ने किसी मत, क्लियर। उसके बाद इसके बाद ही एक छोटा सा Music का पार्ट है वह बजता है इस तरीके से। उसके बाद अलग हो जाता है। किसी की सांसों ने, किसी की धड़कन ने, किसी की चूड़ी ने, किसी की कंगन ने, तो इस तरीके से है। ओके, कैसे? ठीक है, लास्ट में चेंज होगा। उसके बाद किसी की गजरे ने, किसी की कजरे ने, महकती सुबहों ने, मचलती शामों ने, अकेली रातों में, अधूरी बातों ने, तरसती बाहों ने, और पूछा है तरसती, इस तरीके से है। जो लाइन अस्थाई में जो यूज हुआ था वही लाइन यहाँ पे यूज होगा।
तो इस तरीके से साथियों जो है आप आसानी से सीख सकते हैं यह गीत को। तो यह वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है साथियों। स्टेप बाय स्टेप जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है वीडियो को थोड़ा पीछे कीजिए और आसानी से जो है वह स्टेप को क्लियर करके एक बार में सीखिए। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखिएगा। अगर कोई फरमाइश हो वह भी लिखिएगा साथियों। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी जिनके पास हारमोनियम अवेलेबल नहीं है या जो हारमोनियम सीखना चाहता है उनके लिए जो है कुछ हेल्प हो जाए। तो इसलिए वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।